राधे राधे एवरीवन, सकरात आने वाली है और सकरात को हमारे हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व दिया जाता है। सकरात को स्नान और दान का दिन माना जाता है। सकरात के दिन किया हुआ दान अनंत गुना फल देता है, इसीलिए सकरात के दिन दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। सभी लोग सकरात को दान करते हैं, सभी अपने सामर्थ्य के अनुसार थोड़ा या ज्यादा, लेकिन दान जरूर करते हैं। मकर संक्रांति यानी सकरात को 14 अंक का विशेष महत्व होता है। सकरात के दिन जब हम दान करते हैं तो 14 चीजों का दान करना सबसे ज्यादा शुभ फलदायी माना जाता है, इसीलिए सकरात को 14 चीजों का दान किया जाता है। जो भी चीजें हम दान करते हैं वो 14 की संख्या में हम दान करते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि सकरात को आप क्या-क्या चीजें दान कर सकते हैं। जो भी चीजें हम दान करेंगे वो 14 की संख्या में हमें लेनी होगी। तो यहाँ पर मैं आपको बहुत सारे ऑप्शन बता दूंगी कि आप कौन-कौन सी चीजें हैं जो 14 के अंक में आप दान कर सकते हैं। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि सकरात पर जब आप 14 चीजें बांटना शुरू करेंगे तो शुरुआत हमें किस चीज से करनी चाहिए। तो चलिए मैं आपको सभी चीजें एक बार दिखा देती हूँ। देखिए, अगर आप सकरात को पहली बार कोई चीज बांटने जा रहे हैं तो फिर आप नारियल से शुरुआत करें। नारियल बांटना बहुत ही शुभ होता है, तो आप 14 नारियल बांट सकते हैं। आप चाहें तो आप इस तरह का नारियल ले लीजिए जो हम पूजा में लेते हैं, या फिर आप सूखा नारियल भी ले सकते हैं जिसे हम गोला कहते हैं। तो आप या तो नारियल बांट सकते हैं या तो फिर आप सूखा जो गोला होता है, खोपरा भी बहुत लोग इनको बोलते हैं, तो ये गोले आप बांट सकते हैं। तो इन दोनों में से किसी भी चीज से आप शुरुआत करेंगे बहुत ही शुभ माना जाता है। तो या तो आप नारियल से शुरुआत कर सकते हैं या फिर आप सुहाग के सामान से भी बांटना शुरू कर सकते हैं। सुहाग बांटना भी बहुत ही अच्छा माना जाता है, कहते हैं इससे हमारे सुहाग में बढ़ोतरी होती है। तो आप चाहें तो आप एक सुहाग पिटारी बना लें, ऐसी आप 14 सुहाग पिटारी बना के बांट सकते हैं। तो 14 सुहाग पिटारी बना के आप 14 सुहागन महिलाओं को ये बांट सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो आप 14 जोड़ी चूड़ियां बांट सकते हैं, यानी सुहाग की चीजें अलग-अलग भी आप बांट सकते हैं। जैसे 14 दर्जन हमने चूड़ियां ले ली, सभी महिलाओं को एक-एक दर्जन हम चूड़ियां बांट देंगे। इसी तरह से आप चाहें तो आप सिंदूरदानी बांट सकते हैं, सिंदूर की डिब्बी आप 14 ले सकते हैं और 14 सुहागन महिलाओं को आप सिंदूरदानी बांट सकते हैं। इसी तरह से आप बिंदी के 14 पत्ते बांट सकते हैं। तो अपनी इच्छा के अनुसार आप बिंदी के पत्ते ले आइए और वो 14 महिलाओं को बांट दीजिए। आप चाहें तो आप मेहंदी की 14 कीप बांट सकते हैं, आप मेहंदी की कीप भी बांट सकते हैं या पाउडर वाली जो मेहंदी के पैकेट आते हैं ना, आप वो भी बांट सकते हैं। यानी आप सुहाग का अलग-अलग सामान भी बांट सकते हैं। आप चाहें तो 14 सुहाग पिटारी आप बना के बांट सकते हैं। सुहाग बांटना बहुत ही शुभ होता है। के साथ ही सकरात पर बर्तन बांटना भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। बहुत सारे आपको बर्तनों में ऑप्शन मिल जाएंगे जो आप बांट सकते हैं। जैसे आप लोटे बांट सकते हैं, तो आप चाहें तो आप इस तरह के लोटे ले सकते हैं, लोटे आप स्टील के बांट सकते हैं। आप चाहे तो आप स्टील के गिलास बांट सकते हैं या फिर आप स्टील की कटोरी बांट सकते हैं, गिलासी बांट सकते हैं।
स्टील के कोई भी बर्तन आप बांट सकते हैं। और आप चाहें तो आप पूजा के लिए जो तांबे की लुटिया आती है, तांबे का जो लोटा आता है, आप वो बांट सकते हैं। ये पूजा के लिए भी सभी के काम आएगा और तांबा बांटना शुभ भी माना जाता है। तो आप तांबे का कोई बर्तन बांट सकते हैं। आप चाहें तो आप पीतल का कोई बर्तन बांट सकते हैं, पीतल का आप लोटा बांट सकते हैं जो पूजा के लिए लेते हैं, या छोटी सी पीतल की लुटिया आप बांट सकते हैं। आप चाहें तो आप घंटी बांट सकते हैं जो पूजा में हमें इस्तेमाल की जा करनी होती है। इसके साथ ही आप चाहें तो आप थाली बांट सकते हैं। देखिए, आप चाहें तो आप स्टील की थाली बांट दें, पीतल की थाली बांट दें या तांबे की थाली बांट दें, जो भी थाली आप बांटना चाहते हैं बांट सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जब भी हम कोई बर्तन बांटते हैं तो खाली बर्तन नहीं बांटना होता है, उसमें हमें कोई ना कोई खाने की चीज रखनी होती है। किसी जैसे आप रेवड़ी मूंगफली रख सकते हैं, खाली मूंगफली रख सकते हैं, या लड्डू रख सकते हैं, या बिस्किट रख सकते हैं। कोई भी चीज रख के किसी भी बर्तन को जब हम बांटते हैं तो भर के बांटते हैं। अब देखिए, अगर बर्तन बड़ा है, जैसे लोटा बड़ा है, तो जरूरी नहीं है कि आपको पूरा भरना है। आप इसमें थोड़ी सी मूंगफली डालकर या एक लड्डू डालकर, दो लड्डू डालकर या थोड़ी सी चीज डालकर भी आप बांट सकते हैं। बर्तन हम खाली नहीं बांटते हैं, ध्यान रखना है। इसके साथ ही आप दिए बांट सकते हैं। तो देखिए, आप तांबे के, पीतल के जो भी दिए बांटना चाहते हैं वो दिए आप बांट सकते हैं। आप चाहे तो आप चौदह लंच बॉक्स बांट सकते हैं, ये भी बहुत यूजफुल है, बच्चों के बहुत यूज आता है। हर घर में लंच बॉक्स की जरूरत होती है और ज्यादातर हम वही चीजें बांटते हैं जो हम अपने जीवन में, अपने दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं। तो आप लंच बॉक्स बांट सकते हैं। और देखिए, जब आप लंच बॉक्स बांटेंगे ना तो उसमें भी हमें कुछ ना कुछ रख के देना होगा। तो आप कोई भी प्रसाद, कोई भी खाने की चीज इसमें रख के और तब आप दे सकते हैं। लंच बॉक्स आप छोटे बड़े हर वैरायटी में आपको मिल जाएंगे, तो आप अपने बजट के अनुसार लंच बॉक्स लाके बांट सकते हैं। और देखिए, मकर सक्रांति सर्दियों में आती है, तो मकर सक्रांति यानी सकरात को ऊनी चीजों का, गर्म कपड़ों का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो आप कंबल बांट सकते हैं। देखो, गरीबों का अगर आप कंबल बांटेंगे ना तो ये उनको सर्दी से बचाएगा, जो कि बहुत ही शुभ फल देता है। साथ ही आप चाहें तो आप शॉल बांट सकते हैं, तो ऊनी जो शॉल आते हैं आप वो बांट सकते हैं। ऊनी शॉल के भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मार्केट में मिल जाएंगे, तो जो भी आपके बजट में ठीक हो आप चौदह शॉल लेके और वो चौदह शॉल बांट सकते हैं। ऊनी कपड़े बांटना तो बहुत ही शुभ होता है। साथ ही आप देखिए, आप जर्सी बांट सकते हैं, तो आप जेंट्स जर्सी जो होती है वो ले सकते हैं, जेंट्स स्वेटर ले सकते हैं। आप चाहें तो आप लेडीज जर्सी ले सकते हैं, या फिर आप जो बच्चों के स्वेटर या जर्सी आते हैं वो ले सकते हैं। जो भी आपके बजट के अनुसार हो उस तरह की जर्सी लेकर आप चौदह जर्सियां भी बांट सकते हैं। तो जर्सियां बांटना भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसके साथ ही आप टॉप बांट सकते हैं, वुलन के जो टॉप आते हैं ना, ऊनी टॉप इस तरह के, ये भी आप बांट सकते हैं। ये भी बहुत यूज होते हैं और बजट में भी होते हैं, तो आप चौदह टॉप भी बांट सकते हैं। इसकी भी आपको मार्केट में बहुत वैरायटी मिल जाएगी, तो किसी भी डिजाइन का टोप जो आप लेना चाहें आप वो लेकर बांट सकते हैं। टोप देखिए, अगर आपने चौदह चीजें बांटने का संकल्प लिया है तो फिर तो आप चौदह चीजें ही बांटेंगे। अगर संकल्प नहीं लिया है तो फिर कितनी भी चीजें आप बांट सकते हैं। वैसे चौदह चीजें बांटने का ही ज्यादा महत्व होता है। इसके साथ ही देखिए, आप बेडशीट ले सकते हैं, तो आप चाहें तो पिलो कवर के साथ ही आप बेडशीट बांट सकते हैं, या आप एक बार चौदह पिलो कवर बांट दीजिए, एक बार आप बेडशीट बांट दीजिए, या दोनों चीजों को इकट्ठे, जैसा भी आपका बजट हो, जैसा भी आपको ठीक लगे उस हिसाब से आप बेडशीट भी बांट सकते हैं। और इसी के साथ आप टावल बांट सकते हैं, यानी तौलिए भी आप बांट सकते हैं। और सकरात को जब हम कोई भी चीज बांटते हैं तो नीले काले का कोई परहेज नहीं होता है, किसी भी रंग की चीज आप बांट सकते हैं। इसके साथ ही आप चाहें तो आप चौदह साड़ियां बांट सकते हैं, तो चौदह साड़ी लेकर उनको मिनस कर आप वो बांट सकते हैं। आप साड़ी की जगह सूट लेना चाहें तो आप सूट लेकर बांट सकते हैं। आप चाहें तो आप दुपट्टे बांट सकते हैं, या चौदह ब्लाउज के पीस आप बांट सकते हैं। इसके साथ ही आप चाहें तो आप चौदह जोड़ी पैंट शर्ट के जोड़े बांट सकते हैं। आप चाहें तो चौदह जोड़ी कुर्ते पजामे के जोड़े बांट सकते हैं। और देखिए, आप चाहें तो आप जुराबे बांट सकते हैं, तो जेंट्स या लेडीज जैसी भी जुराबे आप बांटना चाहते हैं, चौदह जोड़ी आप जुराबे बांट सकते हैं, हैंकी आप बांट सकते हैं। इसके साथ ही देखिए, आसन होते हैं जिन पर बैठकर पूजा करते हैं, आप चाहें तो आप पूजा के आसन भी बांट सकते हैं। तो आप इस तरह के आसन ले सकते हैं, या जूट के जो आसन आते हैं वो ले सकते हैं, वुलन के जो आसन आते हैं वो ले सकते हैं। तो जो भी आसन आपको ठीक लगे आप वो आसन बांट सकते हैं। आप चाहें तो आप लड्डू गोपाल जी की पोशाक भी बांट सकते हैं। तो देखिए, लड्डू गोपाल जी की आप वुलन पोशाक बांट सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में लड्डू गोपाल जी भी वुलन की ड्रेस पहनते हैं, तो ये बांटना भी बहुत ही शुभ रहता है। आपको मार्केट में बहुत वैरायटी मिल जाएगी वुलन पोशाक की भी, तो आप लड्डू गोपाल जी की इस तरह की पोशाक बांट सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर मिल जाएंगे आपको मार्केट में और सभी तरह के बजट में अवेलेबल मिलेंगे आपको ये। इसके साथ ही आप चाहें तो लड्डू गोपाल जी की इस तरह की फैंसी ड्रेस आप बांट सकते हैं, जिनको पूरा साल कभी भी पहन सकते हैं। तो जो भी आपके आसपास लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हो, सकरात के दिन आपको उनको, आप उनको ये पोशाक दे सकते हैं, उनको बहुत अच्छा लगेगा। इसके साथ ही आप चाहें तो आप चोपटे जो आते हैं ना वो बांट सकते हैं। देखिए, इस तरह के चोपटे आते हैं जिसमें रोली रखते हैं और चंदन और चावल रखते हैं तिलक लगाने के लिए। तो ये प्लास्टिक में भी आते हैं, ये किसी भी धातु के भी हो सकते हैं, जैसे स्टील के, तांबे पीतल के या लकड़ी के भी आते हैं, कोई भी आप बांट सकते हैं। चप्पल बांटना बहुत ही शुभ माना जाता है। देखिए, चप्पल, छतरी और टॉर्च, यानी जो बैटरी वाली टॉर्च आती है, इनका दान बहुत शुभ होता है। तो आप चप्पल बांट सकते हैं, आप जूते बांट सकते हैं, ये जरूर बांटने चाहिए एक बार हमें। इसके साथ ही आप कोई भी पर्स बांट सकते हैं, जो लेडीज पर्स आते हैं ना वो आप बांट सकते हैं। चौदह बहुत यूजफुल होते हैं लेडीजों के लिए। आप इसमें बहुत सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी, आप वो बांट सकते हैं। आप चाहें तो चौदह इस तरह के कलावा ले सकते हैं, आप तो कलावे जो होते हैं वो बांट सकते हैं। आप चाहें तो इस तरह के शिपर बांट सकते हैं जिनसे बच्चे जूस वगैरह पानी वगैरह पीते हैं, ये शिपर आप ले सकते हैं। और आप चाहें तो वाटर बोतल भी आप बांट सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो चौदह आप वाटर बोतल बांट सकते हैं। और देखिए, टॉर्च हमें एक बार जरूर बांटनी चाहिए।
तो आप चाहें तो आप चौदह टॉर्च बांट सकते हैं, छोटी बड़ी आप महंगी सस्ती अपने बजट के अनुसार ले आएं, लेकिन एक बार तो आपको टॉर्च भी जरूर बांटनी चाहिए। तो टॉर्च भी एक अच्छा ऑप्शन है, ये रास्ता दिखाती है। और इसके साथ ही हमें छतरी जरूर बांटनी चाहिए। तो एक बार जब भी आप कभी भी आपका मौका लगे आप एक बार छतरी जरूर बांटना। और छतरी जब भी आप बांटेंगे तो कोशिश करें कि काले रंग की छतरी उसमें एक जरूर हो। काले रंग की छतरी बांटना भी बहुत ही अच्छा माना जाता है। और अच्छे से आप खोल के देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारी चौदह चीज़ें हम लाते हैं तो थोड़ी ज़्यादा हो जाती हैं, तो सभी को खोल के देखना पॉसिबल नहीं हो पाता। फिर किसी के पास जाए और वो ख़राब हो तो अच्छा नहीं लगता है। तो जब भी आप कोई चीज़ बांटेंगे ना, उसको अच्छे से चेक करके बांटें, ऐसी चीज़ बांटें जो कोई भी यूज कर सके। जैसे आप चौदह अम्ब्रेला यानी चौदह छतरी भी आप बांट सकते हैं। और देखिए, सकरात के दिन जब आप दान करेंगे, जब आप बांटेंगे तो गरीबों को बांटें। आप जब भी कोई चीज़ दान करें तो उसे दान करें जिसको इसकी जरूरत है। तो इसलिए जो भी दान का पात्र होता है, यानी जिसको उस चीज की जरूरत होती है, उसको आप दान देंगे तो ज्यादा फलदायी होता है। देखिए, जिसके पास पहले से ही बहुत कुछ है उसको तो अगर दे भी देंगे आप दान तो उसके लिए वो यूजफुल तो है नहीं, यूजलेस है वो, तो उसको यूज करेगा भी नहीं वैसे भी। लेकिन अगर आप किसी गरीब को दान देंगे तो उसके लिए वो चीज बहुत यूजफुल होगी, वो बहुत खुश होगा और आपकी दी हुई चीज को यूज करेगा। इसलिए आप जब भी दान करें तो गरीबों में दान करें। अब देखिए, जब भी आप दान करेंगे, पहले जितनी भी चीजें हैं, चौदह चीजें जो आपने ली हैं, उनको एक साथ आप रख लीजिए, या तो किसी आसन पर रख लीजिए या किसी बर्तन पर, और इस तरह से जल दो बार उसके ऊपर से वारते हुए फिर चुचकार लीजिए। इस तरह मिनस के उसके बाद हम कोई चीज दान करते हैं। बिना मिनसे कभी भी कोई भी चीज दान नहीं करी जाती है। तो पहले आप जो भी चीज दान करेंगे उसको मिनस देंगे, उसके बाद उसे दान करेंगे। फ्रेंड्स, मकर संक्रांति को जो भी चीजें आप दान करते हैं वो आप किसी को भी दे सकते हैं, किसी भी जरूरतमंद को आप ये दान दे सकते हैं। और ये दान अगर आप गरीबों में देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि उनको इनकी जरूरत है। आपके द्वारा किया गया दान उनकी जरूरतों को पूरा करेगा, जिससे उनके जीवन में खुशियां आएंगी और वो आपको दुआएं देंगे। तो इस संक्रांति पर आप भी कोई ना कोई चीज दान जरूर करें ताकि आपको उसका अनंत गुना फल प्राप्त हो सके। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।